आज आपके लिए जमावा सूजी का हलवा बनाने की रेसिपी लेके आई हूं बहुत इजी तर्कीब है अक्सर लोग बनाना चाहते हैं लेकिन नहीं बना पाते क्योंकि इसको जमाते वे थोड़ा सा परिशान हो जाते हैं तो मैं बहुत इजी रेसिपी लेके आई हूं शाबान का महीना है अक्सर गरों में हलवा बनते हैं इससे पहले मैंने चने की दाल के हलवा की रेसिपी सिखाई थी और अब मैं आपके लिए सूजी का जमावा हलवा बनाने की रेसिपी लेके आई हूं तो चलते हैं इंगीडर के सूजी हम ले रहे हैं दोग यह मेजरमेंट वाला कप से न आ पा है अगर मेजर्मेंट कप ना हो तो आप एक स्टन्डर कप घर में हो से आप मेजर कर डीजेगा चाह दोगर आप 4ञे लेंगे गयरमेंट कप्षा बागिसमेश्थ कीजे खाए Chief को 400- ये चौथाई कप चीनी है तो ये सवा कप हमने चीनी ली है पानी हम हाफ कप ले रहे हैं घी हाफ कप इस्तेमाल होगा और इसके साथ ये किशमिशे हैं मुझे किशमिश मेरे घर में बहुत पसंद की जाती है तो मैंने हाफ कप इस्तेमाल किया अगर आप क्या नहीं की जाती तो आप इसे वन फोर्थ पी ले सकते हैं, इसके लावा केवडा एसंस है, ये भी ऑप्शनल है, मुझे पसंद है, इसलिए मैं डाल रही हूँ, पिस्ते बादाम हैं, कुछ अंदर जाएंगे, हलवे के बीच में, और कुछ हम उपर से गार्निशिंग पे इस्तिमाल करेंगे, इसके अलावा ये नारियल है, और नारियल भी ऑप्शनल है, मेरे हाँ डलता है, मेरी वाल्दा बहुत बनाती थी, तो बहुत मुझे पसंद था, इसमें नारियल, तो मैं इसमें वन फोर्थ कप नारियल का इस तरह डाल रही हूँ, अगर आपको इस तरह पसंदना हो, तो जो पिसावा सा नारियल आता है, वो आप यूज कर लें, इलाइची ली है, हमने ये पांच अदद, इसमें भी कूट कर, और फिर इसमाल करूंगी, इसके अलावा ये चांदी का वर्ख है, और ये हम उपर से कार्नेशिंग में इसमाल करते हैं, तो चलते हैं कूकिंग की त इलाइची, हमें इलाइची जलानी नहीं है, लेकिन हमने इसकी खुश्पु जो है, घी में शामिल कर लिए, इसलिए हम इसको पहले डाल रहे हैं, और अब हलकी से इसको चब ये पकना शूरू हो जाएगा, तो हम इसमें सूजी शामिल करेंगे, ये देखे हैं नाजीरां, आप देख सकते हैं कि आप जो हमने लाइची डाली थी, उसके पकनी शूरू हो गई है, उसमें बुलबुले से आने लगे हैं, तो अब मैं आपको एक दफ़र सूम करके भी दिखा दूँ, ये देखिए, देख सकते हैं, ये देखिए, अब मैं इस पॉइंट पर इसमें सूजी शामिल करूंगी, और सूजी को हम उस वब तक भूनेंगे, जब तक इसका कलर चेंगना हो जाए, ये देखिए नाजी, शकल काफी बदल गई है, आप ये सूजी हिल्की हिल्की से प्राउन हो चुकी है, इसमें मक्सूस खुष्पू आने लगी है, जो सूजी भून तेज चूला नहीं करना, अब हम चूला बन कर देंगे, क्योंकि इसको बनाने के लिए कोशिश करेंगे, नौनिस्टिक पैन लें, और क्योंकि ये दम से लगने रखती है, सूजी जब तयार हो जाती है, देखिए, हमने चूला बन कर दिया, अभी भी पक रही है, अग ये जो हमने खुश्ट में रखे थे, किश्मिश, पदाम, विस्ते, जो अंदर हमें डालने हैं, और नारियल, ये भी हम इसमें मिक्स कर रहे है, चूला हमारा बन है, अब हम इसको एक तरफ साइड में रखतेंगे, ये एक पार्ट हमारी हलवे का तयार हो चुका है, ये जारी है, और इसको हमें अच्छी तरह चलाते रहना ताके नीचे की सूजी चलना जले, जी नाजरीन, हमने दूसरा एक पान लिया है, इसमें हमने सवा कपचीनी डाली, हाफ कप पानी, और आप ये देख सकते हैं, थोड़ा सा एक लाइची का दाने को हमने कूट के, हमने जी उसमें लाइची आप पांच दिखाई थी, स्टार्टिंग में इंग्रिएंस में, उसमें से एक लाइची मैंने बचा ली थी, और वो मैं अब इसमें टाल रही हूं कि ताके शीरे में अच्छी से स्मेल आ जाए, अब हम इस शीरे को पकाएंगे, और मैं आपको एक मक् जाएंगे जब हम इसको हाथ में लें तो यह देखें यह इसमें एक तार नहीं आया है और इसे बार-बार चेकरें कि यह एक दम जए हो जाएगा यह जब आ रहा है लेकिन इसमें अभी प्रेक हो रहा है तार में प्रेक है जब यह इसमें एक तार पीछ में नजर आने बज़ेगा तो समझ लें आपका शीरा त्यार है तो यह काफी गरम होता है हाथ देखी जब यह दें यह आप देखें यह दे यह देखें यह इसनीदे में आप च्छेक करते हैं इतनी दें में मजीद पक्ड़ाता है यह बहुत दीजी से पकता है इसलिए इसको तुरा सा परिशान मत हों कि अगर गाड़ा हो जाए तो आप इसको कुछ कर नहीं सकते यह देखें यह यह चीज यह अब तयार है इससे जादा होगा तो आपका हलवा सकत हो जाए इसलिए आप चूला बन कर देदें अब हम यह इसको सूजी में शामिल करेंगे तैकर नास्रीन में एस चूले आल डिया और आप मैं इसमें चंद पत्रे केवरा अजन्स के शामिल कर रही है इसे चंद पतरे 6 अज़ाए अब मैं इसको इसमें शामिल कर रही हूँ है यह यह चूले से उतरे वी हैं दोनों चीज़े अब हम सन्धिश को पकाएंगे नहीं स अगर आपका शीरा गाड़ा हो जाता है तो फिर आपको इसमें अलवा सकत हो जाएगा इसलिए कोशिश करें कि इस पॉइंट पे ही इसको इसमें मिक्स कर लेगा और यह भी गरम गरम ही अपने एक थाल मैंने ली है इसको मैंने घी लगाकर अच्छी तरह ग्रीज कर लिया अब मैं सारा हल्वा इसमें शिफ्ट करूंगी अगर थोड़ा सबी हम टाइम जादा देंगे तो यह जमने लगेगा और फिर यह हम्मारा जो सेट नहीं होगा अलवा इसलिए इसको जल्दी जल्दी यह प्रोसेस करना होता सारा यह देखें इसमें सब इसको और पर से हम इस पे यह पिस्ते बादम और मैंने आपको दिखाया था चांदी का वर्थ सेंटर में इसमें चांदी का वर्थ तेरियों गरम-गरम में ही लगे गई है चम्चे के साथ भी इसके किलारी यह देखिए क्योंकि हमने शीरे को बहुत जादा सक्त उस पे नहीं ले गए ते इसलिए देखें या बीबी हमारे काबू में है अगर हम इसको सक्त उस पे ले जाते हम इसको तार बहुत ज़्यादा दे देते तो यह हार्ड हो जाता और यह हमारे काबू से बाहर हो जाता अब मैं इसको एक नौक वाली चुड़ी से इसमें इसकी जो स्लाइस से कटेंगे यह देखिए की स्विट्टिश की शकल निकला दिया है इतने गरम गरम में आप काट लेंगे उतने अच्छे हैं कट जाएंगे और ना फिर यह आप से कटेंगे यह लिजे नाजरीं ज़िदार जमावा सूजी का हलवा तयार है जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत इजी वे में मैंने आपको सिखाया है इजी इंडिरिट्स के साथ और पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाएए मेरे चैनल को अगर आपने सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब करें मैं बहुत ज़्यादा इजी वे में इसको सिखाती हूँ अपनी रेसिपी सारी और जह है मेरी कोशिश होती है कि बिगनर्स के लिए यह जह है बहुत ज़्यादा कारामत रहें बैचलर्स भी इसे आ नहीं नेक्स्ट वीडियो के साथ अलाह आपिस